नमस्कार, अर्थ प्रकाश में आपका स्वागत है। आज हम पहुँचे हैं चंडीगढ़ के प्रशासक के सलाहकार मनोज परिदा के पास। सेक्रेटरी रैंक पर प्रमोट होकर केंद्र सरकार में जा रहे हैं। चंडीगढ़ में उनका ढाई साल का कार्यकाल रहा और बहुत ही बेहतरीन कार्यकाल रहा। आइए उन्हीं से जानते हैं कि किस तरह की यादें जो है चंडीगढ़ के साथ वो संजो के जा रहे हैं अपने साथ, किस तरह की खट्टी मीठी यादें उनकी रही हैं। सर।
देखिए, चंडीगढ़ में मैं जब पहले ये मेरा पहला ही विजिट था, जब पोस्टिंग हुआ, पहले कभी हम यहाँ काम नहीं किए थे। एक बार टूरिस्ट के तहत शायद एक बार घूम के एक दिन गए थे, मगर इसके बारे में मुझे कुछ नॉलेज था नहीं जब यहाँ पोस्टिंग हुआ। तो सबसे अच्छा लगा कि इतना सुंदर शहर है, इतना वेल प्लान्ड सिटी है, कहीं भी चले जाओ लगता है जैसे कोई आप फॉरेन में घूम रहे हैं। इतना ग्रीनरी, इतना वाइड रोड्स और रोड में कोई कंजेशन नहीं, कोई पोल्यूशन नहीं। फिर हम देखें कि यहाँ की जो फैसिलिटीज़ शहर में है वो शायद इतना अच्छा और कहीं नहीं है। इतना बढ़िया बढ़िया स्कूल है, हॉस्पिटल से यहाँ बारह लाख पॉपुलेशन है, पीजीआई है, थर्टी टू हॉस्पिटल है, सोलह हॉस्पिटल है। तो हेल्थ और एजुकेशन दोनों बढ़िया है, एनवायरनमेंट क्लाइमेट अच्छा है, लॉ एंड ऑर्डर पुलिस भी बड़ा सख्त है। तो मोटा मोटी लगा कि जो एक अच्छा शहर में जो जो होना चाहिए ये सब फैसिलिटीज़ है। तो हम हम सोचा कि इसमें और क्या आगे कर सकते हैं और कैसे इम्प्रूव फर्दर किया जा सकता है। ये जब सोच रहे थे कि क्या कुछ नया स्कीम बनाए, कुछ नया फ्लाईओवर लाए, कुछ करें, नया कम्युनिटी सेंटर्स बनाएं या कन्वेंशन सेंटर बनाएं, तब सडनली ये आ गया ये कोरोना वाला, जिसमें कि फोकस सारा कोरोना पर रह गया। तो आपने पूछा कि कैसे लगा, सबसे तो पहले ये अफसोस हुआ कि हम काफ़ी देर से आए। ये ऐसा शहर है कि जिसमें कि आप पाँच दस साल रहना चाहिए, आपको बच्चों को भी यहाँ पढ़ाना चाहिए, आपका यूथ भी यहाँ स्पेंड करना चाहिए। It's a very lively vibrant city. लोग एजुकेटेड है, जो आप काम करेंगे अच्छा करेंगे तो आपको तारीफ़ मिलेगी, अगर आप ख़राब करेंगे तो लोग बड़ा अच्छा से आपको क्रिटिसाइज़ भी करेंगे, सोशल मीडिया में एक्टिव भी रहेंगे। तो मज़ा आया इस शहर में आने को, देखने को, काम करने को।
आपको सर क्या लगता है कि कौन सा काम ऐसा था जो आपके सपने में था यहाँ के लिए करने के लिए और लेकिन नहीं कर पाए?
देखिए, ऐसी स्पेसिफिक काम कुछ जो था नहीं कर पाया मैं, ऐसा नहीं है, बट फिर भी हम सडनली चाहते थे कि ये जो हम गार्बेज डिस्पोजल पहाड़ है, मैला का जो अपना जेपी प्लांट का जो टेक ओवर करके किया गया है, हम सोच रहे थे वो ख़त्म हो जाए तो बहुत एक हमारा एक शहर पर एक धब्बा है, दाग है। इतना सुंदर शहर में ये बड़ा कष्ट देता है। अगर उसको हम एलिमिनेट कर पाते, चाहे जेपी को मॉडर्नाइज करके कि दूसरा प्लांट लाके या किसी साइंटिफिक तरीका से जिसमें कि एक मानो कोई लिक्विड डाल के वो ख़त्म हो जाता, ये एक पेंडिंग रह गया काम। वैसे ही मैं सोचता हूँ कि इस शहर के लिए ट्रिब्यून फ्लाईओवर भी ज़रूरी है, वो भी करना चाहिए था। कोई शॉर्टकट टू एयरपोर्ट जो बाईपास रोड वो भी एक करना चाहिए।
और मेट्रो चाहे अंडरग्राउंड हो चाहे एबव ग्राउंड हो, ये सडनली एक पोल्यूशन फ्री चीज़ होगा। और जितना देश में अगर कोई मॉडल टाउन है, मॉडल शहर है तो चंडीगढ़। अगर यहीं वो चल पड़ा, चाहे बैटरी ऑपरेटेड, चाहे दो कोच का ही छोटा वाला मेट्रो भी हो जाए जो कि टच करे मोहाली, पंचकुला, बद्दी और ये अपना चंडीगढ़, तब भी एक मज़ा आ जाता है। ये सब चीज़ें हम शायद थोड़ा लंबा टीनियर होने से या कोरोना नहीं आने से दो तीन साल जैसा हमारा कोई काम नहीं हुआ, शायद हो सकता था।
सर, चंडीगढ़ के लोगों को क्या संदेश देना चाहेंगे जाते जाते?
चंडीगढ़ लोगों को कहेंगे कि भाई हम आपको बड़ा मिस करेंगे और आप जो है जिसे एक्टिव कोऑपरेशन आप लोगों ने दिए हैं एडमिनिस्ट्रेशन को, मुझे याद है जब हमारा गवर्नमेंट का सारा बेड भर गया, हमने बोले भाई साहब आप यहाँ जो एनजीओ है, चैरिटेबल संस्था है, कुछ सौ बेड हो, दस बेड हो, पच्चीस बेड हो, आप हॉस्पिटल, डॉक्टर, नर्सेस लाइए, हम आपको ऑक्सीजन देंगे, एम्बुलेंस देंगे, कुछ सुपरविजन देंगे, आप सेटअप करिए Covid care centres, mini Covid care centres. हमने कहने का दो दिन का अंदर ऐसे बारह एप्लीकेशन आ गया और करीब नौ या दस हमने सेटअप भी कर लिया, जो कि लोग अपना पैसा खर्चा करके कहीं स्कूल में, कभी कम्युनिटी हॉल में, कभी स्पोर्ट्स सेंटर में बेड डाल के अपना डॉक्टर, नर्स, कोई रिटायर्ड डॉक्टर को लाके ऑक्सीजन सिलेंडर कहाँ ब्लॉक में खरीद के लोगों ने इसको चला दिया। इसलिए आप जो बॉम्बे दिल्ली में लोग देखते थे बाहर में तड़प रहे, कोई मतलब वो रास्ता में गुरुद्वारा के सामने जैसे कोई पेट्रोल पंप में सांस ले रहे, इसी तरह की हाँफ रहे थे, वैसा वाला स्थिति कभी आपको चंडीगढ़ में नहीं आया। जनता यहाँ हमेशा फिलांथ्रोपिक है, रिस्पॉन्ड करते हैं, पॉजिटिव है, सरकार के साथ देते हैं। इसलिए ये हम कहेंगे ये आप जारी रखिए। कोई भी एडमिनिस्ट्रेशन हम लोगों का ऑफिसर तो आएंगे, अलग अलग स्टाइल होगा, मगर सबका मकसद यही है कि अपना कुछ कंट्रीब्यूट करके जाए। और क्योंकि यहाँ पॉलिटिकल इंटरफेरेंस नहीं है तो सब चाहेंगे कि अच्छा नाम कमाएं और अच्छा डिसीजन लें। तो वैसा ही जैसे वाइब्रेंट पॉजिटिव शहर है, रिस्पॉन्सिव है, ऐसा ही सबको सपोर्ट दे, कोऑपरेशन करे, यही उम्मीद रखेंगे।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।